तुग्यल नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? कान में। राज्य का पहला समाचार पत्र कौन सा था? The hills, 1842। राज्य में पहला परमवीर चक्र किसे दिया गया था? मेजर सोमनाथ शर्मा। राज्य में प्रथम भारत रत्न किसे दिया गया? गोविंद बल्लभ पंत। कुमाऊं में जेल जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? मोहन सिंह मेहता। फड़का नौला के शिलाश्रयों की खोज कब हुई थी? 1985। कुमाऊं परिषद का पहला अधिवेशन कब हुआ था? 1917। कुमाऊं परिषद के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जयदत्त जोशी। नौठा कौथिक को किस नाम से मनाया जाता है? हिमालय महोत्सव। लोक कला संस्थान कहाँ है? अल्मोड़ा। नल दमयंती ताल का आकार कैसा है? पंचभुजाकार। बिनो और गागस किसकी सहायक नदियां हैं? रामगंगा नदी की। पिथौरागढ़ और व्यास घाटी के बीच कौन सा दर्रा है? सिनला। बगवाल मेला कहाँ लगता है? देवीधुरा। पंचशाला बंदोबस्त का निर्धारण किसने किया था? ट्रेल ने 1823 में। नंदाकिनी नदी कहाँ से निकलती है? नंदा घुंघटी नामक स्थान से। राज्य में औसत वर्षा कितनी होती है? 150 से 200 सेंटीमीटर तक। उत्तर का वाराणसी किसे कहा जाता है? बागेश्वर। कौसानी का प्राचीन नाम क्या था? बलना। कुमाऊं का स्वर्णिम युग किसके काल को कहा जाता है? John Hewlett Batten. Kumaon परिषद का दूसरा अधिवेशन कब हुआ था? 1918। महरूड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब की गई? 1977। राज्य में ढोल को राज्य वाद्य कब घोषित किया गया था? 2015। राज्य का राज्य पक्षी क्या है? मोनाल। राज्य में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? 9 नवंबर 2000। राज्य की विधानसभा द्वारा सेवा का अधिकार कानून कब बनाया गया था? 2011। राज्य में सबसे पहली नगर पालिका परिषद कौन सी है? मसूरी नगर पालिका परिषद। आठ ताम्र मानवाकृतियों की प्राप्ति कहाँ से हुई है? बनकोट क्षेत्र, पिथौरागढ़। सरयू नदी के किनारे किस प्रथा का अंत किया गया था? कुली बेगार प्रथा। कुमाऊं में गोरखा ने कितने वर्ष तक शासन किया था? 25। रानी कर्णावती ने कौन सी नहर का निर्माण करवाया था? देहरादून स्थित राजपुर नगर। राज्य की प्रथम चयन अधीनस्थ आयोग के अध्यक्ष कौन थे? R B S Rawat. Kalidas ji की जन्मस्थली कहाँ मानी जाती है? क्विल्टा, रुद्रप्रयाग। कुमाऊं में केदारनाथ और बद्रीनाथ के मंदिर कहाँ है? द्वाराहाट, अल्मोड़ा। मोलाराम की चित्रशाला कहाँ है? श्रीनगर। पहाड़ी चित्रकला किसकी पुस्तक है? किशोरीलाल वैद्य। बिस्सू मेला कहाँ लगता है? चकराता, देहरादून।
शहीद केसरी चंद मेला कब लगता है? तीन मई। प्रतिवर्ष पांच दिवसीय गुरु माणिक नाथ जात यात्रा का आयोजन कहाँ होता है? टिहरी में। टिहरी राज्य में वन विभाग बना था एक हजार आठ सौ पचासी में। प्रसिद्ध कमलेश्वर मेला आयोजित होता है उत्तरकाशी में। शैलेश मटियानी पुस्तक संग्रहालय स्थित है रामगढ़ में। एक हजार आठ सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के समय टिहरी का राजा था सुदर्शन शाह। कीर्ति शाह ने किस नगर की स्थापना की थी? कीर्तिनगर। फतेह शाह के समय देहरादून में किसका आगमन हुआ था? गुरु राम राय का। लंगूरगढ़ की संधि किसके बीच हुई थी? गोरखाओं व गढ़वाल राज्य। गढ़वाल के इतिहास में एक हजार सात सौ पचानवे से छियानवे के भीषण अकाल को नाम से जाना जाता था इकाबनी बावनी। वैली ऑफ दून नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? ए आर गिल ने। पुराना दरबार की स्थापना किसने की थी? सुदर्शन शाह। परमार शासक मानशाह का विस्तृत वर्णन मिलता है भरत कवि के मानेदय काव्य से। गढ़वाल का चंदन किसे कहा जाता है? हेमवती नंदन बहुगुणा। महिपति शाह ने उपाधि धारण की थी गर्वभंजक की। महिपति शाह के सेनापति थे माधो सिंह भंडारी, लोदी रिखोला, बनवारी। राज्य में बाली दर्रा स्थित है यमुनोत्री। महारानी कर्णावती किसकी संरक्षिका थी? पृथ्वीपति शाह। मुगल सेना ने किसके नेतृत्व में गढ़वाल पर आक्रमण किया था? नवाजत खां के। पृथ्वीपति शाह के समय गढ़वाल में किसने शरण ली थी? सुलेमान शिकोह। कवि मतिराम ने किसे गढ़वाल का शिवाजी कहा था? फतेह शाह को। चंद्रसिंह गढ़वाली को बागेश्वर में खादी टोपी पहनाई थी महात्मा गांधी ने।